एक सेक्टर जिसने अर्निंग्स नहीं दिखाई हो लेकिन चला काफ़ी, वो है आईटी।
हाँ।
यहाँ मार्केट क्या प्राइसिंग करने की कोशिश कर रहा है?
सो आईटी में दो अलग तरीके के ट्रेंड्स है अनुज। हाँ। आपने अगर पिछला दो तीन साल का देखा होगा तो लार्ज कैप्स अगर आप देखते हैं टॉप फाइव बहुत अलग आपको एक फील आएगा और मिड कैप्स अपने अलग ट्रेजेक्टरी पे है।
लार्ज और मिड कैप में डिफरेंशियल है। हाँ, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, हाँ,
मुझे लगता है ये थोड़ा देर और चल सकता है, क्योंकि आपने देखा अक्टूबर के महीने के जो रिजल्ट्स आए थे उसमें भी कंपनीज ने गाइडेंस कम किया है।
ओके, हम्म हम्म
लेकिन आईटी सेक्टर के लिए एक जो सबसे फेवरेबल चीज आज है वो है इसमें हाइप पूरा निकल गया है, जो कोविड का हाइप था, राइट। सारे आईटी कंपनीज पैंतीस, तीस, पैंतीस के पीई पे चले गए थे, वो वापस से बीस, बाईस, अठारह के पीई पे आ गए, at least the large caps. और pay out ratios, dividend yield, free cash flow generation, वहां पे एक रुपए का भी फर्क नहीं पड़ा है।
हम्म
आज भी ninety ninety five percent pay out ratios है, R O is upwards of thirty thirty five percent. A company like TCS will do more than forty five percent R O E, right, and fifty five thousand odd crore of profit.
वाह,
लेकिन बिकॉज ये इतने बेलवेदर स्टॉक्स हो चुके हैं और यूएस में साढ़े पाँच परसेंट इंटरेस्ट रेट ने जो एक मैक्रो लेवल पे वरी क्रिएट किया, हालांकि अभी तक वो पैन आउट नहीं हुआ है रिसेशन, बट कहीं ना कहीं you know at the back of your mind आप हमेशा ये सोचते रहते हो कि यूएस में कभी ना कभी रिसेशन आएगा तो इंडियन आईटी को फर्क पड़ेगा।
हम्म
बट अगर आपका नजरिया थोड़ा लंबा है और आप थोड़ा सा अंडर परफॉर्मेंस और सहन कर सकते हो तो मुझे लगता है वैल्यू बहुत है Indian IT specially large cap में।
हम्म ओके। अच्छा, एक आपने Realty की बात छेड़ी, तो Realty में क्योंकि हम अभी भी कई लोग मानते हैं कि मिड सेक्टर मतलब मिड साइकिल में है तेज़ी की, क्या अभी भी यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ हैं? आपने एक रिसेंटली इनिशिएट कवरेज किया था सनटेक पर फॉर एग्जांपल, तो क्या वो आपका प्रेफर्ड पिक है और ओवरऑल क्या व्यू है आपका अब रियल एस्टेट पर?
एक्चुअली मिड साइकिल नहीं, अभी तो साइकिल चालू हुआ है, राइट, ऐसा मुझे लगता है, आई मे बी रॉन्ग।
अच्छा, हाँ हाँ,
2008-10 के बाद से 2021 तक 11 साल का आपका या 10-11 साल का स्लो डाउन था या डाउन साइकिल था, तो एक या दो साल में मिड साइकिल पे आप शायद नहीं आएंगे, राइट। दूसरा, जहां तक हमारी बात है, हमने आज सुबह फिर एक रिपोर्ट निकाला है रियल एस्टेट सेक्टर पे, जहां पे हमने हमारा जो नंबर है वो रिवाइज किया है। प्री सेल्स ग्रोथ जो सबसे बड़ा ड्राइवर होता है operational for real estate companies, हम जब साल चालू हुआ हमारा अनुमान था पंद्रह परसेंट का full year pre sales growth होगा हमारे कवरेज यूनिवर्स के बारह स्टॉक्स का। आज हम लिख रहे हैं कि तीस परसेंट होगा। हम फर्स्ट हाफ में आपने देखा लॉन्चेस छब्बीस हजार करोड़ के हुए हैं हमारे बारह कंपनीज जो कवर करते हैं। सेकेंड हाफ में हमने नंबर लिखा है एटी टू थाउजेंड करोड़ का, राइट। तो रियल एस्टेट में दो तीन चीजें हो रही है, काफी सालों का पेंटअप डिमांड है, अफोर्डेबिलिटी इंक्रीज हुआ है क्योंकि कंज्यूमर का इनकम ग्रोथ जरूर हुआ है पिछले दस साल में, और प्रॉपर्टी प्राइसेस काफी सालों तक फ्लैट थी टॉप सिटीज में। तो हमें लगता है ये जो साइकिल है ये काफी लंबा चल सकता है। इसमें हमारे जो प्रेफर्ड स्टॉक्स है वो है गोदरेज, प्रेस्टीज, ये दो हमारे टॉप आइडियाज हैं, जिसमें से गोदरेज प्रॉपर्टीज हमने मार्च के महीने में हमारे मॉडल पोर्टफोलियो में अराउंड थाउजेंड फिफ्टी रुपीज डाला था, वो हमें अभी भी अच्छा लगता है। बैंगलोर ओरिएंटेड कंपनीज पे भी हमारा एक पॉजिटिव व्यू है और सब में हमने देखा सारे रिजल्ट्स ये क्वार्टर के अच्छे आए, कहीं कहीं पे नंबर्स अपग्रेड हुए और सब जगह पे प्री सेल्स, लॉन्च, ये जो बेसिक ऑपरेशनल पैरामीटर्स होते हैं उसमें अपवर्ड रिवीजन करना पड़ा।
ओके, बहुत सेक्टर्स की बात हो गई। अच्छा, एक सेक्टर जो अब थोड़ा सा वापस फोकस में आ रहा है वो है स्पेशलिटी केमिकल्स। यहाँ पर कवरेज है क्या आपकी, और अगर है तो कोई पर्टिकुलर स्टॉक्स जो आपको इंटरेस्टिंग लग रहे हो यहाँ पर?
तो यहाँ हमारा बहुत वाइड और डेप्थ वाला कवरेज है, हम करीबन पंद्रह स्टॉक्स कवर करते हैं, small cap, mid cap, large cap सब मिला के। मुझे लगता है इस सेक्टर को अभी भी टाइम है परफॉर्म करने को, क्योंकि जो एक बम्प आया था कोविड में मार्जिन्स का, सेक्टर का ग्रॉस मार्जिन चालीस होता था, जो अगले चार क्वार्टर में इक्यावन टका हो गया।
मैं ब्रेक ले लूँगा।
So both EBITDA and profit margins में आपने थाउजेंड बेसिस पॉइंट का स्पाइक देखा था तीन चार क्वार्टर्स में, because supply constraints थे, चाइना में इश्यूज थे, वो सब अब नॉर्मलाइज हो गया है। जो चालीस का मार्जिन पचास हुआ था ग्रॉस, वो वापस चालीस पे आ गया है। लेकिन valuations despite two years of under performance अभी भी महंगे हैं। तो इस सेक्टर को थोड़ा समय और बिताना पड़ेगा जब तक अर्निंग्स और वैल्यूएशंस में थोड़ा सा कॉन्वर्जेंस नहीं होता है। विद इन द सेक्टर हमें पीआई इंडस्ट्रीज ठीक लगता है और एसआरएफ भी अब ये भाव से हमें थोड़ा वैल्यू दिखने लगा है।
ऑलराइट गौतम जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मज़ा आता है आपके साथ बात करके और इन सारी स्टॉक्स और मार्केट्स पर चर्चा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जो बात आपने कही, डिस्ट्रैक्शंस आते रहेंगे बीच बीच में, लेकिन long term growth story earnings के हिसाब से अभी भी इंटैक्ट है। वीरू।